मेरे प्यारे भायो भैनो, डिपावली में सवभाग्य और समर्द्ध के रूप में लक्षमी का घर घर आगमन होता है, परमपरागत रूप से लक्षमी का स्वागत है, क्या इस बार हम नए तरह से लक्षमी का स्वागत कर सकते हैं? हमारी संस्कृति में बेटियों को लक्ष्मी माना गया है क्योंकि बेटी सवभाग्य और समृत्ति लाती हैं क्या इस बार हम अपने समाज में गावों में शहरों में बेटियों के सम्मान के कारिकम रख सकते हैं सारवजनिक कारिकम रख सकते हैं हमारे बीच कई इसी बेटियां होगी जो अपनी महनत और लगन से, टैलेंट से, परिवार का, समाज का, देश का नाम रोशन कर रही होगी, क्या इस दिवाली पर हारत की इस लक्ष्मी के सम्मान के कारकम हम कर सकते हैं? हमारे आस पास कई बेटियां, कई बहुएं ऐसी होगी जो असाधारन काम कर रही होगी, कोई गरीब बच्चों की बढ़ाई का काम कर रही होगी, कोई स्वच्छता और स्वास्त को लेकर जागरुपता फैलाने में जुटी होगी, तो कोई डाक्टर, इंजीनियर बन कर समाज की सेवा कर रही होगी, वकील बन करके किसी को नय दिलाने के लिए कोशिश करती होगी, हमारा समाज ऐसी बेटियों की पहचान करे, सम्मान करे और उन पर अभिमान करे इनके सम्मान के कारकम देश भर में हो, एक काम और कर सकते हैं कि इन बेटियों की उपलब्दियों के बारे में सोशल मिडिया में अधिक से अधिक शैर करें और हैश्टेक यूज करें हैश्टेक भारत की लक्षमी जैसे हम सब ने मिलकर एक महा अभियान चलाय था शेलफी विथ डॉटर और वो दुनिया भर में भैल गया था उसी तरह इस बार हमके इश्वारत की लक्षमी भारत की लक्षमी के प्रोथां का मतलब है देश और देश वासियों की समर्द्धि के रास्ते मजबूत करना हूँ